आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study IQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए एक और गौरव गाथा आपके सामने लेके आया हूं, battle of jalore की। सुन के आप गर्वान्वित हो जाएंगे। बहादुरी जो दिखाई दिखाई थी यहाँ पे चौहानों ने, Chahman ओं ने, वाकई में मजा आ जाता है ऐसी गौरव गाथाएं सुन के कि इतनी ज्यादा वीरता उन्होंने दिखाई थी। अपने राज्य को बचाने के लिए, अपने लोगों को बचाने के लिए उन्होंने जान लगा दी थी, खून बहा दिया था और हर वो चीज की थी, मुमकिन कोशिश की थी जिससे चीजें सही हो सके, ठीक है। और बिल्कुल भी कुछ भी हाथ नहीं आने दिया था जो इन्वेडर्स थे, ठीक है। तो इनकी गौरव गाथा देखेंगे हम, alauddin khilji वर्सेस कान्हा देदा, या जिनको हम Chahman ऑफ jalore भी कहते हैं। तेरह सौ दस में ये battle हुई थी। मजा आएगी आपको सुन के, स्टोरी बहुत ही जबरदस्त है। और ये प्रोबेबली लास्ट फ्यूड था खिलजी और चौहानों के बीच में। उसके बाद alauddin khilji ने लगभग लगभग राजस्थान के एरियाज को आ, आ, मतलब जीत ही लिया था, और जो नहीं भी जीत पाया था तो उनको अपना वैसाल स्टेट बना लिया था, ठीक है। और इसकी पीडीएफ जो है आपको मेरे फेसबुक पेज सेट अंडरस्कोर ई कनेक्ट और मेरी फेसबुक प्रोफाइल सिद्धांत अग्निहोत्री यहाँ पे आपको मिल जाएगी। और यहाँ पे आप मुझसे क्वेरीज भी पूछ सकते हैं। एक चीज और बताना चाहूंगा, यूपीएससी की सारी बुक लिस्ट किस तरह से तैयारी करनी है और पूरी की पूरी जो लिस्ट है बुक्स क्या क्या पढ़ना है वो मैं अपने फेसबुक पेज और फेसबुक प्रोफाइल दोनों ही जगह अवेलेबल करा दूंगा। मंडे ट्यूसडे तक अवेलेबल हो जाएगी। थोड़ी देर इसलिए मंडे ट्यूसडे तक मैंने टाइम लिया है ताकि सबको पता लग जाए और लोगों को भी बताइए। इसको नोट कर लीजिएगा और अपने हिसाब से फिर टाइम टेबल बना के पढ़िएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट होगी। अब अगर हमने कोर्स की बात की, यूपीएससी की बात की, तो हमारा कोर्स आपके लिए बिल्कुल अवेलेबल है। साढ़े बाईस हजार रुपए में यूपीएससी का comprehensive pre plus mains pen drive course. Study I Q की वेबसाइट विजिट करिए या फिर इन नंबर्स पे कॉल करिए। साथ ही साथ हर एग्जाम्स के लिए हमने पेन ड्राइव कोर्स बनाया है, वेबसाइट विजिट करिए या फिर इन नंबर्स पे कॉल करिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं alauddin khilji की। और ये चौथी बार मैप दिखा रहा हूं मैं, मेरे हिसाब से आपको पूरा अब तक रट गया होगा। Battle Series का दसवां पार्ट है ये। मैंने बताया था कि शुरू से देखिएगा, पूरी की पूरी हिस्ट्री कवर करते हुए मैं चल रहा हूं, एंशिएंट, मेडिवियल और सीधे कारगिल वॉर पे हम रुकेंगे, ठीक है। और उसके बाद फिर वर्ल्ड की इंपॉर्टेंट बैटल्स मैं कवर करूंगा। टाइमलाइन के हिसाब से चल रहा हूं तो काफी अच्छा है और ये आपकी नॉलेज के लिए काफी सही है, ठीक है। तो इसको सुनिएगा जरूर। अगर alauddin khilji की बात करें तो ये देख सकते हैं बलबन था कंसोलिडेटर जिसने एकत्र किया और alauddin khilji ने पूरा एक्सपैंड किया जो उसने पूरे नॉर्थ को जीत लिया था, ठीक है। ग्यारह सौ इक्यानवे में और ग्यारह सौ बानवे में जो बैटल्स ऑफ टेरेन हुई, यहां पे सब कबाड़ा हो गया, ठीक है। यहां से ही पूरा इस्लामिक रूल स्टार्ट हो गया। पृथ्वीराज चौहान वर्सेस मोहम्मद घोरी के बीच ये जो जंग थी जिसमें मोहम्मद घोरी विजय रहा था, और उसके बाद फिर उसका एक स्लेव कुतुबुद्दीन ऐबक बारह सौ छह में ममलूक डायनेस्टी की स्थापना करता है और बारह सौ नब्बे में फिर खिलजी आते हैं, जलालुद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे में आता है, alauddin khilji जो कि तेरह सौ सोलह तक रहता है और ये पूरा एक्सपैंड करता है, ठीक है। तो ये स्टोरी है। अगर हम चौहानों की बात करें, चौहान्स की बात करें, तो मैंने आपको बताया था कि दो Chahman बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सेवन से लेकर ट्वेल्थ ट्वेल्थ सेंचुरी तक चाहमान्स ऑफ शाकंबरी आए थे, ठीक है। उसके बाद फिर जब battle second battle of Tarain हुई तो विजय उदय होता है चाहमान्स ऑफ रणस्तंभ का, जो कि रणथंभौर एरिया पे पूरा राज करते थे। ये जो कहानी है ये alauddin khilji वर्सेस कान्हा देदा, जो कि चाहमान्स ऑफ jalore, जो कि चाह, जिनको चाहमान्स ऑफ नादुल्ला भी बोला जाता है। और ये चाहमान्स ऑफ नादुल्ला कौन है? कोई नहीं बल्कि चाहमान्स ऑफ शाकंबरी की एक ऑफशूट ब्रांच है, ठीक है, लगभग उन्हीं की ही ब्रांच है ये, ठीक है। तो ये जो कहानी है इनके बारे में है। अब alauddin khilji, हमने सबसे पहले देखा था कि रणथंभौर को जीता था, बेहतरीन किला है, बहुत ही सुंदर किला है, टूरिस्ट अट्रैक्शन है ये। रणथंभौर टाइगर रिजर्व भी बहुत ज्यादा फेमस है। सवाई माधोपुर से ये तेरह किलोमीटर दूर है, जयपुर से एक सौ पचास किलोमीटर का रास्ता है। यहां पे सबसे पहले इसने जीत हासिल की थी, हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। उसके बाद ये गया था चित्तौड़, रानी पद्मिनी, राजा रतन सिंह, पद्मावती, बिल्कुल सही जो मूवी आई थी अभी, ठीक है, और एक मलिक मोहम्मद जायसी का जो महाकाव्य है इन पे इन पे लिखा गया है। चित्तौड़गढ़ पे विजय किया, ठीक है। उसके बाद अब alauddin khilji जाएगा सीधे jalore, यहां पे जाएगा और यहां पे अब अपनी यात्रा जो है और जीतना स्टार्ट करेगा, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ताकतवर इसके बाद jalore का किला था जो इसको फतेह करना था। अब अगर हम सोर्सेस की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स जो हमको मिलता है वो है कान्हा देदा प्रबंध। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सोर्स है, चौदह सौ पचपन में ये लिखा गया था और इसमें हर एक चीज मिलती है। इस battle को बहुत ही अच्छे से और पूरी की पूरी स्टोरी क्या थी ये दर्शाया गया है। वैसे तो आमिर खुसरो, फरिश्ता और भी, आमिर खुसरो तो हमेशा alauddin khilji के साथ रहते थे, सारे के सारे इवेंट्स को नोट करते रहते थे। और भी इस्लामिक राइटर फरिश्ता हो गए या नैन्सी हो गए, ये सब जो है वो नोट करते रहते थे और जहां जहां जीता है, ठीक है, alauddin khilji, इन सब के अकाउंट्स मिलते हैं। लेकिन सबसे बेहतरीन जो अकाउंट है, जो सोर्स है, वो कान्हा देदा प्रबंध है, ठीक है। तो अब हुआ क्या था हम ये देखते हैं। ये स्टोरी बड़ी मजेदार है, मजा आ जाएगी आपको सुन के। देखिए alauddin khilji जो था वो बहुत ही ज्यादा एकदम सातवें आसमान पे था। रणथंभौर को हरा दिया था उसने, हमीर देव चौहान को हरा दिया था, ठीक है। उसके बाद इसने तुरंत ही कैप्चर कर लिया था सीवान फोर्ट को, बैटल ऑफ सीवान हुई थी, वहां पे भी ये चला गया था, इसकी फोर्सेज ने हरा दिया था। सातवें आसमान पे था, इसको लग रहा था कोई नहीं जीत पाएगा और इसने चैलेंज कर दिया कि कोई भी हिंदू रूलर नहीं है जो मुझे चैलेंज कर सके। खड़े हो गए आगे सामने कान्हा देदा कि आओ हिम्मत है तो मुझे हरा के दिखाओ, ठीक है। अब यहां पे स्टोरी क्या है देखिए, alauddin khilji जो है वो गुजरात में जाके उसको प्लंडर करके आ रहे थे। सोमनाथ टेम्पल जहां पे शिवलिंग है, हमारा ज्योतिर्लिंग है, उसको पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करके उस शिवलिंग को तोड़ के, वैसे तो alauddin khilji और जब मोहम्मद गोरी जीता था तो उसने भी तो यही किया था, सारे के सारे मंदिरों को उसने तोड़ना शुरू कर दिया था, ठीक है। alauddin khilji ने भी काफी मंदिर, अब वहां पे भी सोमनाथ टेम्पल में जो शिवलिंग था उसको तोड़ के उलुग खान जो जनरल था, उलुग खान और नुसरत खान, ये दोनों जो हैं गुजरात को पूरी तरह से प्लंडर करके ले जा रहे थे। ये बात पता चलती है महाराजा कान्हा दादेवा को। अब जब इनको ये पता चलती है कि ऐसा कुछ हो रहा है, वो सामने से आके अटैक करते हैं alauddin khilji की सेना को, अटैक करते हैं, हरा देते हैं, उस शिवलिंग को लेके आते हैं, गंगा जल उनको अर्पण करते हैं उस पूरे शिवलिंग को, और उसके बाद टूटे हुए टुकड़ों को जोड़ के जोड़ के वापस वो jalore के मंदिर में उसको स्टैब्लिश कर देते हैं। यहां से चीज जो है वो बदल जाती है। भैया अब आपने अटैक कर दिया alauddin khilji की सेना पे, alauddin khilji को पता लगता है, alauddin khilji जो है यहां पे jalore की भी बहुत बड़ी आर्मी होती है, किला होता है, किले को फतेह कर लिया तो समझ लीजिए आपने सब कुछ जीत लिया, ठीक है। अब यहां पे इनकी भी बहुत बड़ी आर्मी है, तो कान्हा देदा के प्रबंध के हिसाब से क्या होता है, स्टोरी कुछ इस तरह से आगे बढ़ती है कि इनको कोर्ट में बुलाया बुलाया जाता है, ठीक है, कान्हा दादेवा को, ठीक है। इनके ब्रदर वीरामदेवा जाते हैं इनकी प्लेस पे। प्लान ये होता है कि एक आर्म रेसलिंग का मैच होगा, पंजा लड़ाएंगे और पंजा लड़ाने में अगर हम जीत गए इनको मार देंगे, वहीं पे किस्सा खत्म कर देंगे और फिर अटैक करेंगे। लेकिन इसका उल्टा होता है, विरामदेव जो है वो जीत जाते हैं सुल्तान से पंजा लड़ाने में, ठीक है। अब यहां पे क्या होता है कि alauddin khilji की जो बेटी होती है फिरोजा, ठीक है, ये मर मिटती है वीर रामदेव पे। बड़ी काठी, लंबा चौड़ा कट, गठीला शरीर, देख के ही कोई मर मिटे, ऐसे ही फिरोजा करती है। राजपूत का खून ऊपर से गरम खून, भैया ये मर मिटती है फिरोजा। ये ये रट पकड़ लेती है कि मुझे अगर शादी करनी है तो वीर रामदेव से ही करनी है और किसी से करनी ही नहीं है, मैं कुछ नहीं जानती। alauddin khilji इनको समझाते हैं कि मैं तुमको सबसे अच्छे रिश्ते ला के दूंगा, जो सबसे अमीर रियासतें हैं उनसे रिश्ते लाके दूंगा, लेकिन ये रिश्ता मत बोलो, शादी मत करो। मानती नहीं है। alauddin khilji भैया बेटी के सामने हार जाते हैं और उसके बाद फिर क्या करते हैं, रिश्ता लेके जाते हैं। alauddin khilji जाते हैं उसके बाद रिश्ता लेके, अपने मैसेंजर को ही वैसे वो <laughs> बोलते हैं कि जाओ, ठीक है, खुद तो नहीं जाएंगे।
पूरी तरह से इस मैरिज प्रपोजल को रिजेक्ट कर देते हैं सीधा, ठीक है। वीर रामदेव जो कान्हादा देवा के भाई होते हैं, कान्हादा देवा उस समय रूलर होते हैं, ठीक है, बैटल ऑफ मतलब jalore के रूलर होते हैं, सीधा मना कर देते हैं कि मुझे शादी नहीं करनी, ये तो बेइज्जती हो जाएगी, जो छत्तीस क्लैंस है राजपूत के, कलंक लग जाएगा कि मैंने एक टर्किश वुमेन से शादी कर ली है, ये हो ही ही नहीं सकता, मैं बिल्कुल भी नहीं करूंगा। आपको पता है alauddin khilji बदले में दहेज देता है यहां पे भयानक, ठीक है। alauddin khilji बोलता है कि तुम सब कुछ ले लो, ठीक है, वो पूरा का पूरा गुजरात ऑफर कर देता है, पांच सौ साठ मिलियंस गोल्ड और सिल्वर कॉइन्स के ऑफर कर देता है कि इतनी सारी चीजें ले लो, लेकिन बस मेरी बेटी से शादी कर लो। लेकिन उसके बावजूद पूरी तरह से ये रिश्ता कैंसल तो कैंसल। फिरोजा ये जान के बहुत ज्यादा दुखी होती हैं और पूरी तरह से इसको रिजेक्ट कर देते हैं, ठीक है। ये काव्य के हिसाब से है, मैं आपको उसके हिसाब से बता रहा हूं, ठीक है। अब जब ये चीज पता लगती है alauddin khilji को तो बड़ी गुस्सा आती है, इनको तो मौका मिल जाता है। alauddin khilji ये नॉर्थ इंडिया में पूरे राजस्थान विजय करने में jalore एक बहुत बड़ी बहुत इंपॉर्टेंट फोर्ट होता है और इसको सीज करना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। इनको अब मौका मिल गया, अब ये करेंगे full on attack. Alauddin Khilji अपनी पूरी की पूरी आर्मी लेके आते हैं और सीधा अटैक कर देते हैं कान्हादा देवा की आर्मी पे। लेकिन पहला इन्वेजन बुरी तरह से फेल हो जाता है। फर्स्ट इन्वेजन जो है पूरी तरह से फेल हो जाता है और jalore की फोर्सेस जो है वो हरा देती हैं। शम्स खान और उनकी बीवी को बंदी बना लिया जाता है, ठीक है, जो कि alauddin khilji में बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अब इनकी बीवी को बंदी, इनकी बीवी जो होती है वो फिरोजा की सिस्टर होती है, ठीक है। अब फिरोजा को इनको छुड़ाने जाना है तो फिरोजा इनके किंगडम जाती है, वीर रामदेव से मिलती है, वैसे भी बहुत ज्यादा प्यार करती हैं और फिरोजा फिर उनको बताती हैं कि देखो हमारा जन्मों जन्मों का प्यार है, आपको पता है पिछले जन्म में हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे, आप पृथ्वीराज चौहान थे, मैं रानी पद्मिनी थी, आपको मार दिया गया था और आपके जब आपको मारा गया था तो मैं सती हो गई थी अयोध्या में। हम दोनों जन्मों जन्मों से प्यार करते हैं एक दूसरे से और ये जन्मों का प्यार है, आप ऐसे इसको ठुकरा नहीं सकते, ठीक है। अब वीर रामदेव क्वेश्चन पूछते हैं कि अगर ऐसा हुआ था तो हम लोग मिले क्यों नहीं, तो वो बोलती है कि मैंने दो बहुत बड़ी चीज गलती कर दी थी, दो गलतियां कर दी थी। एक मैंने पिछले जन्म में गाय को मार दिया था और दूसरा मैंने क्या कर दिया था कि आप मतलब पूरा तख्ता पलट ही कर दिया था, काफी मिनिस्टर्स को मार दिया था। तो ये मेरे बुरे कर्म थे जिसकी वजह से मैं टर्किश किंगडम में पैदा हुई, लेकिन मेरे अच्छे कदम की वजह से मैं alauddin khilji की यहां जो कि रॉयल फैमिली है इसमें पैदा हुई, आप मुझे अपना लीजिए। ये कहानी सुनने के बाद भी वीर रामदेव पूरी तरह से रिजेक्ट कर देते हैं कि ऐसा नहीं होगा, मैं शादी नहीं करूंगा। लेकिन शम्स खान और उनकी वाइफ को छोड़ दिया जाता है और जब फिरोजा इनके किंगडम आती है तो इनको बहुत ही अच्छे से ट्रीट किया जाता है, ठीक है। अब भैया और फर्स्ट इन्वेजन फेल, ठीक है, alauddin khilji का।
अब दूसरे इन्वेजन की बारी है। भयंकर आर्मी और ज्यादा स्ट्रॉन्गर आर्मी alauddin khilji जो होता है वो भेज देता है कि इस jalore को तो हर कीमत पे हमको जीतना है, ठीक है। इधर क्या है, इनका सबसे स्ट्रॉन्ग जनरल कमलुद्दीन गुर्ग इसको लीड कर रहा होता है, alauddin khilji का सबसे स्ट्रॉन्ग जनरल होता है, ठीक है। अब क्या है, कान्हा दे दे ये बोलते हैं, दो कंटिंजेंट्स अपने दो कंटिंजेंट्स वो भेजते हैं, ठीक है। एक मालादेव जो कि वाड़ी में अपने आप को स्टेशन कर लेता है, एक आर्मी, मतलब दो तरफ से वो बेसिकली आर्मी भेजते हैं, और एक तो मालादेव लीड कर रहे होते हैं और एक विरामदेव लीड कर रहे होते हैं जो कि भद्राजुन में होते हैं और एक वादी में होती है। तो दो तरह से अटैक करने की तैयारी है, अच्छी खासी इनकी सेना होती है, ठीक है। alauddin khilji फिर वही करता है जो हमेशा करता है, वो जाके फोर्ट के किले के सामने बैठ जाता है, सारी की सारी सप्लाईज बंद कर देता है। लेकिन यहां पे jalore में किले में एक बहुत अच्छी चीज होती है कि वहां के जो लोग होते हैं, वहां के जो मनी लेंडर्स महाजन्स होते हैं, वो jalore fort को पूरी तरह से सारी चीजें सप्लाई करते रहते हैं जिन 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 चीजों की भी इनको जरूरत होती है। तो यहां पे उस तरह की कंडीशन नहीं आती जैसे हमने चित्तौड़गढ़ या रणथंभौर में देखी थी। वहां पे तो सारे गद्दार भरे हुए थे, यहां पे भी एक गद्दार बीका का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। तो उस तरह की कंडीशन नहीं आती, लेकिन alauddin khilji बैठा रहता है, ठीक है। अब वो सोचता है कि यार इसको अंदर हम कैसे जाएं, ठीक है। alauddin khilji का जनरल होता है उस समय, ठीक है, भयंकर आर्मी होती है alauddin khilji के पास। वापस कान्हा देदा बुलाते हैं अपने मालादेव और वीरामदेव को, दोनों को बुलाते हैं और वापस सलाह मशवरा करते हैं कि अब करें तो करें क्या, ठीक है, क्या हम डायरेक्ट अटैक करें कि किस तरह से करें, स्ट्रैटेजी बना ही रहे होते हैं। इतनी ही वक्त में, इतने ही टाइम पे एक बीका जो कि दहिया राजपूत होता है, ये फिर से चाल चल देता है। ये alauddin khilji के पास जाता है। alauddin khilji आओ भगत के लिए बहुत फेमस था, कोई भी उसके पास आता था उसको ऐसे ट्रीट करता था जैसे इसका अपना हो, असली में कुछ और ही होता था, ठीक है, असली में मन में कुछ और ही चल रहा होता था, लेकिन ट्रीट ऐसे करता था कि उसका अपना हो, ठीक है, और उसके बाद उनको मरवा देता था। बैटल ऑफ रणथंभौर यही किया था, ऐसे ही किया था उन्होंने, राजा हमीर सिंह को ऐसे ही हराया था। तो ये दहिया राजपूत होता है जिसका नाम होता है बीका, ये alauddin khilji के पास जाता है और गुप्त रास्ता बता देता है कि इस फोर्ट को किस तरह से सीज करना है और किस तरह से इसको अटैक करना है। जो सबसे कमजोर एरिया होता है किले का, वो इनकी आर्मी को बता देता है, ठीक है। बीका की वाइफ जो हीरा देवी को यह पता चलता है तो बीका को मार देती है और सीधे कान्हा देदा के पास जाती है और सारी चीजें बता देती हैं। कान्हा देदा को जब ये सारी चीजें पता लगती है तो उनको पता है कि अब फियर्स battle होने वाली है, तेरह सौ दस की बात है ये, फियर्स battle होने वाली है, कोई भी अब चारा नहीं है, लास्ट स्टैंड होगा ही होगा। अब वीरामदेव को बोलते हैं कि तुम मेरे सक्सेसर बनो। वुमेन्स जो होती हैं वो सब ये सोचती हैं, हमने बताया था, मैंने पिछले लेक्चर में जौहर की बात की थी कि जौहर परफॉर्म करेंगी। देखिए क्यों होता था ये परफॉर्म, ताकि जो राजा हैं वो मरने के ही मोटिव से, वीर गति को प्राप्त होने की मोटिव से जाएं, उनको टेंशन ना हो कि उनके पीछे हम कुछ छोड़ गए हैं। राजा आराम से निश्चिंत होकर battle लड़े, पीछे क्योंकि कोई है नहीं, सारी वुमेन, औरतों, बच्चों ने जौहर परफॉर्म कर लिया है, कुंड होता था उसमें परफॉर्म कर लेती थी, सारी बिलोंगिंग जो भी इंपॉर्टेंट खजाना खजाना सब कुछ जला देते थे। तो आप सोचिए कोई राजा राजा भाई क्यों इन्वेड करता है, ताकि उसको वेल्थ मिल जाए, वहां वहां के लोगों को वो स्लेव बना सके। लेकिन अगर कोई बचेगा ही नहीं तो ये तो जीत के भी हार हो गई एक तरह से। चित्तौड़गढ़ में तो यही हुआ था, कुछ alauddin khilji चला गया था, कुछ उसके पास नहीं बचा था, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, इस तरह की कंडीशन आ गई थी, ठीक है। तभी तो भैया शान जो है ना राजपूतों की वो सबसे ऊपर मानी जाती है, ठीक है। तो जो वुमेन थी उन्होंने उन्होंने ये डिसाइड किया कि अब हम जौहर परफॉर्म करेंगे और कोई चारा नहीं था, और लास्ट स्टैंड के लिए ये लोग तैयार हो गए पूरी तरह से। फियर्स battle होती है दोनों के बीच में, लास्ट स्टैंड होता है दोनों के बीच में। कान्हा देदा और जो उनके भाई होते हैं विरामदेव और alauddin khilji पूरी ताकत से लड़ते हैं। और इसमें जो alauddin khilji है, भाई गद्दारी की सजा बहुत बड़ी होती है, गद्दारी की वजह से हमेशा alauddin khilji जीता है। मतलब जो गद्दार <laughs> जो थे वो राजपूतों की आर्मी में थे, वरना वो alauddin khilji के पास कोई चांस ही नहीं था, और इसकी वजह से हार गए फिर कान्हा देदा। और वीर रामदेव की डेथ हो गई। तीन दिन बाद ही उनका कोरोनेशन हुआ था और उसके बाद तीन दिन बाद ही उनकी डेथ हो जाती है। अब इसके बाद स्टोरी ये है कि फिरोजा प्यार के लिए तड़पती रहती है विरामदेव के। जब कान्हा देव विरामदेव की मृत्यु होती है, विरामदेव ने यह बोला था कि मैं कभी भी तुम्हारा मुंह नहीं देखूंगा। इनका गला काट के लाया जाता है विरामदेव का। उसके बाद फिरोजा देखती हैं, आप देखते हैं तुम अपना जो वादा मुझसे बोल गए थे कि मैं तुम्हारा मुंह नहीं देखूंगा, देखता हूं, लेकिन उसके बावजूद जब उनका गला भी कटा होता है तब भी वो उनका मुंह नहीं देखते हैं, ठीक है। इस तरह से कि वो उनकी नजरें नीची ही होती हैं, बहुत ज्यादा दुखी होती हैं इसे फिरोजा, और खुद भी वो इसके बाद सुसाइड कर लेती है, ठीक है। तो अपनी बेटी को भी खो देता है alauddin khilji, जीत के भी यहाँ पे हार गया। हालांकि alauddin khilji का कब्जा हो गया था उसके बाद, ठीक है। देखिए ये वैसे तो ये सोर्स है, लेकिन मैं ये बता दूं कि जिस तरह से पद्मावती एक काव्य है वैसे ये भी है, ठीक है। अब क्या हुआ था क्या नहीं, बहुत लोग तो बोलते हैं, अगर आमिर खुसरो या और भी लोगों की बात करें कि ये एक एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी थी alauddin khilji की, और इसके तहत ही क्योंकि वो पूरे नॉर्थ को यूनाइट करना चाहता था, अपने कब्जे में लेना चाहता था और राजस्थान को जीतना चाहता था, तो इसलिए उसने ये किया। लेकिन इसमें सोर्स मिलता है तो सच्चाई तो है ही, ठीक है। तो ये चीज हुई। और उसके बाद फिर कान्हा देदा की भी, अब बहुत लोग बोलते हैं कि कान्हा देदा जो थे उसके बाद वहां से वो भाग गए थे, लेकिन बहुत लोग बोलते हैं उनकी डेथ हो गई थी, ठीक है, वो वीर गति को प्राप्त हो गए थे।
इसके बाद क्या हुआ, alauddin khilji ने jalore पे भी विजय प्राप्त कर ली और उसके बाद तेरह सौ दस में ये हुआ और ठीक छह साल बाद तेरह सौ सोलह में alauddin khilji का भी पतन हो गया। ठीक है, alauddin khilji के बाद कौन आया था, चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए। और वहां पे अपनी जीत को दिखाने के लिए वहां पे इसने फोर्ट में ही एक मस्जिद बनवा दी ताकि सबको पता लगे कि मैं यहाँ पे जीता हूं। ठीक है, तो ये चीज थी। और उसके बाद jalore तुगलक एरा में भी उनके साथ ही रहा, मतलब मुस्लिम रूल के ही अंदर रहा ये अंत तक। ठीक है, और बाकी के जो राजपूत थे वो फिर वैसाल स्टेट बन गए। बहुत लोगों ने गद्दारी की, उनको इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ा। यूनाइट यूनाइट रहते तो शायद कभी ऐसा हो ही नहीं पाता। सात से बारह, सेवन सेंचुरी से लेकर बारह सेंचुरी तक इन्होंने पूरी तरह से मुस्लिम इन्वेडर्स को मतलब रोकने में कामयाब हो गए थे। ठीक है, और भी इन्वेडर्स को ये रोकने में कामयाब हो गए थे। ठीक है, तो ये चीज थी। ठीक है, तो ये मेरे लेक्चर का एंड है। आशा करता हूं आपको पसंद आया होगा और पसंद आया तो जरूर शेयर करिए। और अगला अब फाइनली ये alauddin khilji का यही पे एंड होता है, इसके बाद कोई इतनी इंपॉर्टेंट बैटल्स नहीं है। अब हम सीधे आएंगे बैटल ऑफ कोचीन पे टाइमलाइन के हिसाब से। ठीक है, इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, वेबसाइट विजिट करिए हमारे पेन ड्राइव कोर्सेज को लेने के लिए। क्विक रिमाइंडर है। तब तक खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off and share जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much.